यीशु सहाय, प्रेज द लॉर्ड। आज आधुनिक युग में विज्ञान के तरक्की साथ में खेती बाड़ी के लिए नए नए टेक्नोलॉजी का आविष्कार होने के साथ ही नए नए तौर का तरीके से खेती बाड़ी किया जा रहा है। बीज बोने से लेकर बीज का क्वालिटी, भी फसल को इकट्ठा करना, बीजों को इकट्ठा करना, साथ ही खेतों को तैयारी करना, कई सारे चीज़, सभी चीज़ों के लिए नए नए टेक्नोलॉजी का आविष्कार के साथ में आसान हो गया खेती बाड़ी का काम और ज़्यादा उपजाऊ होने लगा। वचन प्रचार यानी सुसमाचार प्रचार के क्षेत्र में भी पुराने समय से लेकर अब तक में काफ़ी तरक्की हुआ है। नए नए तरीकों से वचन प्रचार किया जा रहा है और ये वचन प्रचार करने के साथ उसका जो परिणाम होता है वो अलग-अलग तरह का। आज हम इसी बीज बोने के विषय में ही दृष्टांत पर चर्चा करेंगे, जो मत्ती तेरह अध्याय उसका एक से तेईस पद होगा। मत्ती तेरह उसका एक से तेईस पद के अनुसार में बीज बोने वाले का दृष्टांत से हम शिक्षा ग्रहण करेंगे। ये दृष्टांत यीशु मसीह के द्वारा कहे गए दृष्टांत में से है। असल में यीशु मसीह शुरुआत उनका जो सेवकई था गलील क्षेत्र में था और शुरुआत के दिनों में सभागार मंदिर में उनका सेवकई सीमित था। परंतु हम देखने पाते हैं कि कई लोग यीशु के शिक्षा को विरोध करना शुरू किए और उन पर इल्जाम लगाने लगे, यीशु जो आश्चर्य काम कर रहा है, भूतों को निकाल रहा है, दुष्टात्माओं को निकाल रहा है, वो शैतान के सहायता से कर रहा है। इस तरह से कई चीज़ें उन पर इल्जाम लगाना शुरू कर दिया। साथ ही उनका शिक्षा इतना खरा था, इतना शुद्ध था कि लोगों को खरी शिक्षा से अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाए। यानी कि जैसे सच्ची बात कड़वे लगती है, वैसे ही यीशु मसीह का शिक्षा लोगों को कड़वे लगने लगे और वे लोग उसको ग्रहण करने, अपने जीवन को सुधारने के बजाय यीशु के विरोध में काम करने लगे। और ऐसा परिस्थिति में देखने पाते हैं यीशु मसीह को सभा घर से निकाल दिया गया। हम कहें कि आजकल का परिस्थिति में कहें कि मंडली से निकाल दिया गया और उसके बाद में वो सभा घर से छोड़कर वो शहर में जाते हैं, गांव में जाते हैं, पहाड़ में जाते हैं, नदी के किनारे जाते हैं और सुसमाचार प्रचार का काम करते हैं। आज का वचन हम देखने पाते हैं गलील झील के किनारे यीशु मसीह जाते हैं, क्योंकि उसके पीछे भीड़ के भीड़ लोग आते जाते थे। और वहाँ पर हम देखने पाते हैं गलील झील के पास जाने के बाद में एक नौका में बैठ जाते हैं। नौका को थोड़ा सा किनारे से हटा लेते हैं ताकि लोग नौका में ना गिरे या यीशु के करीब आकर उस पर ना टूट पड़े, इस प्रकार का। और लोग जो झील के किनारे बैठे हुए थे, हम तो आजकल के ज़माने में देखने पाते हैं बीच या समुद्र किनारे लोग घूमने जाते हैं, काफ़ी भीड़ के भीड़ होते हैं। वैसे झील किनारे यहाँ देखने पाते हैं कि भीड़ को, और यीशु मसीह उनके उनसे बातें करता है, उनसे शिक्षा देता है, उपदेश देता है। और जैसे चर्च में, गिरजाघरों में, सभाघर में हम पुलपिट या तो उपदेश मंच का यूज़ करते हैं, वो वहाँ पर डोंगा को यूज़ कर रहा है उसके रूप में और लोगों को शिक्षा देने का काम कर रहा है। और शिक्षा देने के क्रम में उन्होंने दृष्टांतों में शिक्षा दिया और जो दृष्टांत था उस दृष्टांत का शीर्षक ही मैंने कहा बीज बोने वाले का दृष्टांत। इसको हम दूसरा शीर्षक भी दे सकते थे, चार प्रकार के भूमि का दृष्टांत भी कह सकते हैं, क्योंकि जो बीज जो बोया गया वो चार प्रकार के भूमि पर गिरता है और उसका अलग अलग उपज को हम देखने पाएंगे। और हम देखने पाते हैं कि यीशु मसीह दृष्टांतों में शिक्षा देना यहाँ शुरू कर रहे हैं और इस दृष्टांत को समझना सारे लोगों के लिए बस की बात नहीं है। जो लोग यीशु पर विश्वास करते हैं, उनमें रुचि रखते हैं, उसके पीछे चलने हरे हरे, उनके लिए समाज पवित्र आत्मा के द्वारा समझ शक्ति दिया जाता है और लोग समझ जाते हैं। परंतु जो लोग विश्वास नहीं करते हैं, ना ही यीशु के पीछे चलना चाहते हैं, उनके लिए तो ये समाज से परे था। इसलिए यीशु मसीह ने कहा, देखते हुए ना देखें, सुनते हुए ना सुने, यहाँ कहता है। यानी कि ये लोग देखते हुए भी उस पर यकीन नहीं करते, ना ही विश्वास करते, ना ही उनके पीछे चलने हरे लोग हैं। इस प्रकार की बातों को दें। देखिए, दृष्टांतों में यीशु का शिक्षा देने का अपना उद्देश्य था, परंतु दृष्टांत जो अंग्रेजी में जो है पैराबल है, ये ग्रीक वर्ड पैराबोले से आया हुआ और इसका अर्थ होता है, आ, कहता है एक साथ रखना या एक साथ उनको क्या करना, दो चीज़ों को एक साथ रखने के विषय में कहता है। एक चीज़ को आप जानते हैं, उसके द्वारा से दूसरे चीज़ों को आप तुलनात्मक रूप से जानने का प्रयत्न करते हैं। और यहाँ स्वराज के बारे में कहता है और स्वराज का दृष्टांत के माध्यम से समझाने का प्रयत्न किया कि बीज बोने वाले के दृष्टांत के द्वारा स्वराज को हम कैसे जान। देखिए, स्वराज के आने से हम इस जीवन खत्म हो जाए, उसके बाद हम यीशु के पास जाएंगे या तो परमेश्वर के पास जाएंगे या स्वर्ग को जाएंगे, ये नहीं है। स्वराज का शुरुआत इसी जीवन में है और इस वचन के अनुसार हम देखेंगे स्वराज का शुरुआत वचन प्रचार से होता है। जैसे वचन प्रचार होता है, हम सुनते हैं तो विश्वास उत्पन्न होता है। विश्वास उत्पन्न होगा तो हम यीशु मसीह पर विश्वास करने लगते हैं। जब यीशु मसीह पर विश्वास करने लगते हैं तब हम उद्धार प्राप्त करते हैं और उस उद्धार में प्रवेश किए जो स्वराज है। और उस उद्धार में प्रवेश किए मतलब इसी जीवन से उसका शुरुआत है, परंतु उसका परिपूर्णता यीशु का दूसरे आगमन के साथ होगा। इसलिए शुरुआत यहाँ वचन प्रचार के साथ ही है, बीज बोने के साथ ही था। हम यदि यहाँ पर कहें पैराबल या तो दृष्टांत का अर्थ होता है, कहा जाता है, एक विद्वान का कहना है कि ये दृष्टांत का अर्थ होता है स्वर्गीय अर्थ से भरी पार्थिव कहानी। उनका कहना है स्वर्गीय अर्थ से भरी पार्थिव कहानी को दृष्टांत कहा जाता है। इसी को दूसरा एक विद्वान कहता है a simple story that teaches us moral things कहता है। माने हमें कहता है मोरल लेसन, हमें क्या कहता है, शिक्षा देता है, नैतिक शिक्षा जो देता है, ऐसे स्टोरी को कहता है। जो कुछ भी हो, परंतु हम स्वराज का दृष्टांत के बारे में यहाँ पर बीज बोने वाले के दृष्टांत से सीखेंगे। यहाँ पर ये कहानी में इस प्रकार है, एक किसान था, बीज बोने के लिए ना बोते बोते क्या हुआ, कुछ तो मार्ग के किनारे गिरा यानी रोड के किनारे गिरा, कुछ तो क्या गिरा पथरीले भूमि पर गिरा, और कुछ तो क्या हुआ झाड़ियों वाला भूमि में गिरा, और कुछ अच्छी भूमि में गिरा। परंतु ये तीन प्रकार के भूमि का उपज नहीं आता है, परंतु जो अच्छी भूमि में गिरा उसका अच्छी उपज होता है, कि सौ गुना, साठ गुना, तीस गुना। इस दृष्टांत के माध्यम से यीशु मसीह ये शिक्षा देना चाहता है, ये जो किसान था यीशु मसीह स्वयं को दर्शाता है। आजकल के हिसाब में ये बीज बोने का काम परमेश्वर के दास दासियों के द्वारा किया जा रहा है, जो उसके अनुयायी उनके द्वारा किया जा रहा है, जो यीशु का विश्वासी है उनके द्वारा किया जा रहा है, परंतु यहाँ पर यीशु मसीह को दर्शाया गया। दूसरा है कहता है खेत, चार प्रकार के भूमि या खेत के विषय में ये सांसारिक लोगों के विषय में ही कहता है, जो चार प्रकार के स्वभाव या मन या हृदय रखने वाले लोग हैं, जिनके जिन पर वचन प्रचार किया जाता है और सुनने के बाद में भूमि जैसे अलग-अलग क्वालिटी का है उसी अनुसार उपाय होता है, वैसे ही वचन सुनने के बाद अलग-अलग लोगों का अलग-अलग प्रतिक्रिया को हम देखने पाते हैं। तीसरा कहता है वचन या तो बीज, बीज तो वचन के साथ तुलना किया गया है। हम यहाँ पर देखने पाते हैं सबसे पहला, जबकि उस देश में जिस जगह यीशु मसीह शिक्षा दे रहे थे, बीज बोने का काम दो प्रकार से किया जाता था। एक तो हाथ से, जो कि बीज को पकड़कर बोना है, भारतवर्ष में इसी तरह ज़्यादातर लोग बोने का काम करते हैं। दूसरे प्रकार का ये लोग क्या यूज़ करते थे, ये लोग एक बोस-, बोस्ता में क्या करते थे, बोरा में भर देते थे अनाज को, उसके बाद में एक गड्ढे के ऊपर में लाद देते थे और गड्ढे को ये लोग आगे बढ़ाते थे। जैसे ही आधे आगे बढ़ता उस बोरा में छेद रहता था और छेद से अनाज गिरते जाता था और इस तरह से ये बोने का काम होता था। इसलिए जब हाथ से भी बोया जाए चाहे बोरा से भी बोया जाए, कई सारे चीज़ जो बीज जो होता है मार्ग के किनारे भी गिर सकता है, कहीं भी गिर सकता है, इस तरह का उनका ये था। तो यहाँ पर देखने पाते हैं इस दृष्टांत में सबसे पहला जो कहता है वो तो कहता है मार्ग के किनारे का भूमि कहता है। मार्ग के किनारे देखिए जहाँ रोड चलते हैं वो बहुत ही स्ट्रांग रहता है, मजबूत रहता है। इसलिए मार्ग के किनारे का भूमि को हम दूसरा एक नाम दे सकते हैं, बंद हृदय वाला भूमि, यानी कि जिसका हृदय परमेश्वर को गच-, वचन को ग्रहण करने के लिए बंद है, माने कठोर है, ग्रहण ही नहीं कर सकता। भूमि जहाँ चलते हैं वहाँ जमीन कठोर रहता है, बीज अंदर घुस नहीं जाता है, ऊपर ही रहता है। वैसे ही कहता है जो बीज मार्ग के किनारे है वो अंदर नहीं जाता है तो ऊपर ही रहता है।
और ऊपर रहने के कारण से पक्षी लोग जब आते हैं उसे चुग लेते हैं, खा लेते हैं, तो वह उपज देने का हालत में नहीं होता है। यहाँ पक्षी को शैतान के साथ तुलना किया गया है। असल जो लोग कठोर हृदय के लोग हैं, वचन जब प्रचार किया जाता है अंदर जाता नहीं है हमारे मन हृदय में, और ये काम करता नहीं है, उपज नहीं बढ़ता या तो फसल नहीं होता है, परंतु शैतान आसानी से उसे चुरा लेता है, वो हमारे जीवन से दूर कर लेता है। हम फिरौन राजा के विषय में, इसराइल लोग मिस्र देश में 430 साल तक गुलामी में रहे। गुलामी के क्रम में हम देखने पाते हैं फिरौन राजा के बारे में, जो कि 10 विपत्ति आया, 10 विपत्ति होने तक, नौवां विपत्ति होने तक हृदय को कठोर कर दिया। परमेश्वर का अद्भुत कामों को देखा, फिर भी उन्होंने परमेश्वर को स्वीकार नहीं किया, कठोर हो गया। ऐसे ही कठोर मन वाले लोग क्या करते हैं, परमेश्वर के वचन को अंदर ग्रहण नहीं करते। ये परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए जाते हैं तो भी ध्यान से सुनते नहीं, कई चीज़ों में उनका मन भटके रहता है। और ये लोग दुनियादारी चीज़ों में उनका हो सकता है वो लोग बैठ के सुन तो रहे, परंतु उनका मन कहीं दूर होगा, या मोबाइल में खेलते होंगे, या कुछ काम करते होंगे, या दूसरों की तरफ नजर जाता, कई प्रकार के। ये शैतान क्या करता है, ऐसे लोगों को बहकाने का काम करता है। शैतान का काम यही है, लोग वचन को ना सुने, ना विश्वास करें, उद्धार प्राप्त ना करें। शैतान का यही मोटो है। इसलिए पहला पतरस 5 अध्याय 8 पद में शैतान गरजते सिंह की नहीं इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ डाल, किसको पाप में गिराए, ये उनका काम है। मैंने टेन कमांडमेंट्स पुस्तक में से पढ़ रहा था, आपने हो, सुना होगा, पढ़ा होगा किताब में। ये घटना के बारे में वर्णन है। एक व्यक्ति संडे का दिन में चर्च जा रहा था, अचानक से एक शैतान से मुलाकात हुआ। शैतान से कहा कि आप कहाँ जा रहे हैं? शैतान ने कहा मैं चर्च जा रहा हूँ, गिरजा जा रहा हूँ। इस व्यक्ति को आश्चर्य हुआ, आपका गिरजा में क्या काम है? उन्होंने कहा कि बहुत काम होता है मेरा, असल में गिरजा जाने से पहले शुक्रवार शनिवार से ही मेरा काम शुरू हो जाता है। जब लोग संडे को चर्च जाने का सोचते हैं, मैं उनके मन में ये डालने का कोशिश है, संडे को जाना नहीं है चर्च, हमें घूमने जाना है, हमें मेहमान जाना है, हमें मज़े करना है, ये करना है, वो करना है, कई चीज़ें। फिर भी लोग यदि जाने का कोशिश करते हैं, मैं उनके तैयारी में इतना हड़बड़ा देता हूँ कि चर्च पहुँचने में लेट हो जाए, हड़बड़ी हड़बड़ी पहुँच जाए, पहुँचने के बाद में उनका ध्यान वचन पर ना रहे, थके रहें तो सो जाएं, या तो उनका मन इधर उधर भटकता रहे। फिर भी यदि लोग वचन सुनने का प्रयत्न करते हैं तो कई प्रकार की चीज़ों को मैं करता हूँ। शैतान कहता है, महिलाओं का मन को ऐसा भटका देता हूँ कि अपने साड़ी को, दूसरों का ड्रेस को, ब्लाउज को देखने लगे कि मेरा कितना सुंदर है, उनका नया है या पुराना है, इस तरह, ताकि वो वचन पर ध्यान ना दे परंतु कपड़ों पर ध्यान दे। बच्चों को ऐसा मैं रुलाने का कोशिश करता ताकि उसके रोने सुनकर ना केवल माता पिता परेशान हो, जो सुनने वाले वो लोग भी डिस्टर्ब हो जाएं।
इसके साथ ही साथ कोई यदि पुरुष हैं, उनका मन को मोबाइल पर मैं केंद्रित करूंगा ताकि वचन न सुनकर मोबाइल पर देखने, सुनने या तो खेलने लग जाए, या तो फिर स्त्रियों की तरफ उनके मनों को आकर्षित करूं। इस तरह से फिर भी यदि कोई वचन सुनने में लगा रहा तो उनके कान में मैं फुसफुसाने का कोशिश करता है, ये आपके लिए नहीं कहा जा रहा है, ये दूसरों के लिए है, इसलिए आप चिल करो, अच्छे मजे करो। इस तरह से लोगों को रोकने का प्रयत्न करता हूँ। कहता है शैतान ने उसे कहा, मैं लेट हो रहा हूँ इसलिए मैं दौड़ के जाता हूँ, आप तो धीरे धीरे आएंगे तो भी चलेगा, और वह दौड़ के वहाँ से चला जाता है। देखिए, शैतान का अपना काम है लोगों को वचन सुनने से रोकने के लिए, और जो सुनने का काम भी कर रहे हैं, हृदय में ग्रहण सच्ची रूप से नहीं हुआ है तो शैतान उसे दूर करने का कोशिश करता है। इसलिए हम शैतान को दूर भगाना है तो परमेश्वर का वचन कहता है, याकूब चार सात में कहता है, इसलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो तुम्हारे सामने से भाग निकलेगा, क्योंकि शैतान को यीशु मसीह ने हरा चुका है। दूसरे प्रकार की भूमि कहता है पथरीली भूमि। पथरीली भूमि का मतलब है यीशु जिस क्षेत्र में थे वहाँ चूना का पत्थर था, और चूना पत्थर मजबूत तो होता ही, लेकिन उसका ऊपरी परत जो है थोड़ा सा मिट्टी अंश होता है। तो क्या होता है, बीज बोने के कारण सोच ऊपरी परत में जो मिट्टी का अंश होता है उसमें तुरंत बीज तो अंदर चला जाएगा, उग भी जाएगा, लेकिन तब अंदर तक तो जा नहीं सकता है, क्योंकि वहाँ चट्टान है और चट्टान में अंदर जाना संभव नहीं है। इसलिए सूरज का किरण पड़ने के बाद में वो सूख जाना, खत्म हो जाना स्वाभाविक है। ये सूरज का किरण को सताहट, क्लेश, तकलीफ को दर्शाता है यहाँ पर, और कहता है कि ऐसे लोग वो लोग हैं जो परमेश्वर के वचन को ग्रहण तो कर लेते हैं, सुनते हैं, ग्रहण भी कर लेते हैं, लेकिन तब ये लोग गहराई से सोच विचार करके इसे ग्रहण नहीं करते हैं, ना ही गहराई से इनका ये रहता है, जड़ रहता है, विश्वास मजबूत रहता है। इसलिए इस भूमि को, पथरीली भूमि को गहराई से ना सोचने वाले भूमि के नाम से मैंने नामकरण किया। तो ऐसे लोगों को हम एक उदाहरण से देख सकते हैं। लूका छः अध्याय में वहाँ पर हम देखते हैं कि बालू पर बना घर और चट्टान पर बना घर। बालू पर घर बनाना आसान है क्योंकि नेव गढ़ खोदना बहुत इजी है, आसान है। यदि चट्टान पर आप नेव गढ़ा खोदेंगे तो बहुत मुश्किल होगा, लेकिन एक बार पक्का घर बना देंगे तो मजबूत रहता है। लेकिन बालू पर आसानी से हम खोद तो सकते हैं, बना भी लेंगे, लेकिन आंधी आएगा और लहरें आएंगे, टकराएगा तो बालू वाला घर तुरंत गिर जाता है। वो व्यक्ति है जो कमजोर विश्वास वाला, उनका विश्वास मजबूत जड़ पकड़ा ही नहीं है। यहाँ पर इसी को देखने पाते हैं। जब जीवन में तकलीफ आती है, परेशानी आती है, समस्या आती है, ये व्यक्ति तुरंत ही पाप में गिर जाता है, विश्वास से भटक जाता है। ऐसे व्यक्तियों को दर्शाता है पथरीली भूमि। आप और हम ऐसा ना हो। इसलिए यहाँ पर हमें शिक्षा देना चाह रहा है कि हम विश्वास में दृढ़ और मजबूत हों, जैसे यीशु के शिष्य लोग थे। मैं एक यीशु का शिष्य का चर्चा करना चाहूँगा जिसका नाम बर्तुलमै था। देखिए, यीशु मसीह का एक चेला पहले आया हुआ था जिसका नाम था थॉमस।
लेकिन और एक चेला भारत आया हुआ था जिसके बारे में जेरम और यूसुबियस अपने लेख में वे लोग वर्णन करते हैं। उस चेला का नाम है बर्तुलमै, जिसको नतलियन नाम से भी जाना जाता है। वो भी भारत आया, लेकिन यहाँ के बाद में उसने देखा कि यहाँ तो सुसमाचार प्रचार का काम हो चुका है, पहले से हो रहा है और लोग विश्वास में बढ़ते जा रहे हैं, इसलिए वो आर्मेनिया चला जाता है। उसके बाद में वो जाते हुए अल्बना जाता है। अल्बना में वहाँ का सम्राट जो था उसका बेटी बीमार थी। इस व्यक्ति ने देखा कि उस बीमार बेटी के लिए प्रार्थना करता है, उनको चंगाई करता है, उनमें जो दुष्ट आत्मा था उनको निकाल देता है। इन चीज़ों को देखने के बाद अल्बना के जो ये सम्राट था पूरे परिवार समेत यीशु मसीह को उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार कर दिया। परंतु वहाँ जो विश्वासी लोग नहीं थे, याजक वर्ग के थे, वो लोग गुस्सा हो गए। ये लोग क्या किए, राजा का भाई को उकसाए और बर्तुलमै को पकड़ा। पकड़ने के बाद में उनके कई प्रकार के झूठे दोष लगाकर क्या किया, उनके सर में से चमड़ों को उचाट डाला, उनके जीते जी शरीर में से चमड़ों को उचाट दिया। फिर भी नहीं मार रहा है, तब उसको क्रूस काट में लटका के मार डाला। लेकिन वह इतना होते हुए भी यीशु मसीह का इनकार नहीं किया। विश्वास में दृढ़ था, मजबूत था, उनका जड़ जो है विश्वास में पकड़ा हुआ है। हमें ऐसा बनना है, कमजोर विश्वास, कमजोर जड़ वाला नहीं बनना है, ऐसे खेत नहीं बनना है। इसलिए बाइबल कहता है प्रकाशित वाक्य दो अध्याय दस पद में, प्राण देने तक विश्वासी रहा तो मैं तुझे जीवन का मुकुट दूंगा। देखिए संसार में क्लेश तो होंगे। यूहन्ना सोलह तैंतीस में कहता है संसार में तुम्हें क्लेश होगा परंतु ढढ़स बनो, मैंने संसार को जीत लिया। यीशु मसीह का ये कथन है। मत्ती चौबीस अध्याय का बारह तेरह पद में कहता अधर्म के बढ़ने से बहुतों का प्रेम ठंडा हो जाएगा, परंतु तो अंत तक धीरज धरे रहेगा उसी का उद्धार होगा कहता है। यानी संकट क्लेश मुसीबत होंगे, लेकिन अंत तक धीरज धरना है, विश्वास में दृढ़ रहना है। देखिए खेल में शुरुआत में हम जैसे भी दौड़ते हो कोई बात नहीं, अंतिम में जितना जरूरी होता है वैसे ही है। हमारा शुरुआत जैसे भी रहो लेकिन अंत तक विश्वास में स्थिर रहना ये बहुत जरूरी है। तीसरी प्रकार की जो भूमि है कहता है झाड़ियों वाला भूमि। झाड़ियों वाला भूमि ऐसा मतलब है झाड़ी से भरा हुआ, ऐसे बात नहीं। बीज बोने के बाद में बीज भी उगा, झाड़ी भी उगा, घास फूस झाड़ी जो है वो उगा, लेकिन घास फूस झाड़ी बहुत तेजी से उगा, इस कारण से जो बीज बोया गया था उसको ढांप देता है, उसको बढ़ने नहीं देता है। यही चीज है, इसको हम कह सकते हैं दूसरे भाषा में झाड़ियों वाला भूमि को सांसारिक अभिलाषा वाला भूमि। ये सांसारिक अभिलाषाएं जो है आपके मेरे मन में आना स्वाभाविक है, क्योंकि ये संसार में रहते हैं, बुरी बुरी अभिलाषाएं कभी भी आ सकती है।
ये कोई नई बात नहीं है। परंतु एक बात जो है कि ये बुरी अभिलाषा, बुरी सोच विचार हमारे अंदर में आता है, उसको रहने नहीं देना है, उसे भगा देना है। देखिए, आकाश में पक्षी उड़ के हमारे सिर के ऊपर में से जाए, इसे हम रोक नहीं सकते, उसका काम है उड़ के इधर से उधर जाना आना। परंतु उड़ के आएगा, हमारे सिर में बैठेगा, वहाँ डेरा करेगा, फिर वहाँ पर घोंसला बनाएगा, तब ये तो हमारा गलती है, हम उसे क्यों नहीं भगाए। यही चीज़ है, बुरी सोच विचार आना कोई नई बात नहीं है, ये स्वाभाविक रूप से किसी में भी आ सकता, लेकिन उसको रहने नहीं देना है, स्थान नहीं देना है, उसको भगा देना है। तब क्या होगा, तब जाके हमारा जो ये है वचन जो है बोया गया था वो सही रूप से बढ़ेगा। यदि बुरी अभिलाषाएं होंगी वो बढ़ते जाएगा और हमारे अंदर में जो वचन है काम नहीं करेगा। इसलिए कहता है अभिलाषा बढ़कर क्या कहता है, पाप को जन्म देता है। पाप जब बढ़ जाता है मृत्यु को उत्पन्न करता है। याकूब एक अध्याय पंद्रह पद के अनुसार में कहता है अभिलाषा बढ़कर क्या कहता है, पाप को जन्म देता है। पाप जब बढ़ जाता है मृत्यु को उत्पन्न करता है। इसलिए कहता है पहला यूहन्ना दो अध्याय सोलह सत्रह पद में शरीर की अभिलाषा, आंखों की अभिलाषा, जीविका के घमंड, इन सारी चीज हमारे लिए सही नहीं है, ये क्या नष्ट हो जाएंगे। सत्रह पद में कहता है जो परंतु जो ईश्वर पर बना रहता हमेशा जीवित रहेगा कहता है। इसलिए हमें इन चीज़ों से दूर रहना है। मैं एक परमेश्वर के दास के बारे में पढ़ रहा था जिसका नाम है डॉक्टर डेबिंग डेविड लिविंगस्टोन के बारे में। हालांकि वो स्कॉटलैंड में जन्मा था और इंग्लैंड मिशनरी सोसाइटी के द्वारा से वो कम से कम अफ्रीका देश में प्रचार करने के लिए चला गया, वचन का प्रचार। हालांकि वो एक डॉक्टर भी था, साथ ही थियोलॉजियन भी था। सुसमाचार प्रचार के लिए अपना सारा जीवन अफ्रीका में बिता दिया। उसके जीवन के बारे में देखने कई तकलीफों का सामना किया, फिर भी कम से कम विश्वास में स्थिर रहा। हम ऐसा देखने पाते हैं, एक बार शेर ने उसको हमला किया और एक हाथ पूरा अपंग टाइप का हो गया, फिर भी वहाँ बच गया। एक गेंडे ने उस पर हमला किया था, फिर भी बच गया। इकतीस बार मलेरिया बीमार से उसका शरीर पूरा कमजोर दुर्बल हो गया वहाँ रहते रहते, फिर भी वो परमेश्वर का सेवा करता रहा। एक बार वहाँ के लोगों ने, इसलिए कि वहाँ दास प्रथा था, ये भी दास प्रथा को बढ़ावा देने वाला समाज कर, एक व्यक्ति ने वहाँ का जनजाति ने उस पर भाला से फेंका, थोड़ा थोड़ा उसका गले से बच गया और पेड़ में ये हो गया, फिर भी वो बच जाता है। अंत में जब मर जाता है, उसका डेड बॉडी को इंग्लैंड लाने के लिए कहा गया, लेकिन वहाँ के लोग कहा जीवन भर इन्होंने यहाँ सेवा किया इसलिए यहीं दफनाया जाए। तो दोनों देश में थोड़ा टाना टानी हुआ। तब क्या किया गया, उनका दिल को निकाला गया और दिल को उसी देश में अफ्रीका में दफन कर दिया गया। उनका डेड बॉडी को लाया गया इंग्लैंड में और उसके बाद में उनका दफना दिया गया। उसके बाद एक आदमी वहाँ पर आता है उसके ये पर, कब्र के जगह पर, और बहुत रोने लगता है। बुजुर्ग आदमी था। उससे पूछा गया, आपका इसके साथ क्या संबंध है, आप इतना क्यों रो रहे हैं? उन्होंने कहा, हम एक ही गांव में जन्मे हैं, एक ही साथ पाल पोस के बड़े हुए हैं, एक ही संडे स्कूल में हम लोग पढ़े, पढ़े हैं, लेकिन इन्होंने परमेश्वर का वचन को ग्रहण किया और देखिए कितना महान इंसान बन गया। दो देश के लोग कब्रिस्तान के लिए अपने अपने देश में देने के लिए ललायित हैं। देश के लोग इनको जानते हैं, कितना सम्मान इनको दिया जा रहा है। मैं भी उसी के साथ था, उसी के साथ पला बढ़ा, मैं भी संडे स्कूल गया, लेकिन मैं नशे में इतना धुत हो गया कि मेरे अंदर में परमेश्वर का वचन काम नहीं किया, न ही मैं इसके समान अच्छा इंसान बन सका। इसलिए मैं देखा, मैं जब मर जाऊंगा, इसके समान कब्रिस्तान में रखा जाऊंगा, तब तो ये एक नशेड़ी आदमी का कब्र कहा जाएगा। यही फर्क है, इस कारण से मैं रो रहा हूँ। ये कितना अच्छा इंसान बन गया, परमेश्वर के वचन के पीछे चलकर मैं कितना दूर हो गया परमेश्वर के वचन को ना मानकर। इसलिए हमें भी परमेश्वर के वचन को अपने जीवन में स्थान देना है, सांसारिक अभिलाषाओं को महत्व नहीं देना है, उससे ज़्यादा परमेश्वर के वचन को, ताकि वो बढ़े, फल लाए। चौथी प्रकार की भूमि जो है, कहता है अच्छी भूमि। अच्छी भूमि जो सुनना, जो व्यक्ति सुनता है, सीखता है, वचन के अनुसार चलता है, ऐसे लोगों को अच्छी भूमि के साथ में तुलना किया गया है। और अच्छी भूमि में हम लोग जानते हैं जो कुछ हम बोते हैं सही समय पर उगता है, फल फलता है, हम उपवास को लाते हैं अपने घरों में। ऐसे लोग हैं जो परमेश्वर का वचन को ध्यान से सुनते हैं, मानते हैं। देखिए, सुनने कई प्रकार का हो सकता है। यदि काउंसलिंग के दृष्टिकोण से कहें, दो प्रकार से हम इसको मेजर रूप से या तो बृहत रूप से डिवाइड कर सकते हैं। एक है एक्टिव लिसनिंग, दूसरा है पैसिव लिसनिंग। एक्टिव लिसनिंग का मतलब है ध्यान से सुनना, समझना और उसके अनुसार काम करना। ये है एक्टिव लिसनिंग का काम है। लेकिन पैसिव लिसनिंग में सुनने का तो ढोंग करना, लेकिन सुन नहीं रहे, या सुन तो रहे लेकिन हमारा मन कहीं दूर चला गया, या तो सुन तो रहे लेकिन उसमें कुछ भी रुचि नहीं है। ये पैसिव लिसनिंग तरफ है। और कई सारे चीज़ हैं, यानी ध्यान से ना सुनना। यहाँ पर जो अच्छी भूमि है, ध्यान से सुनना, विश्वास करना और उसके अनुसार चलना, यही चीज़ है। देखिए, हम जब वचन को ध्यान से सुनते हैं, हमारे जीवन में काम करते हैं। साधु सुंदर सिंह का जीवन से देखिए, एक बार जब प्रचार करने, क्योंकि वो पैदल जा जाकर प्रचार करते, एक दिन जब एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे, डाकू ने उसे रास्ते में घेर लिया। उससे कहा, जो कुछ आपके पास पैसा कौड़ी सब दे दो। उन्होंने कहा, मेरे पास तो नहीं है, मेरे पास सिर्फ बाइबल है, उससे बढ़कर मूल्यवान है। उन्होंने कहा कि इसमें क्या चीज़ है?
उन्होंने कहा कि आप समय देंगे तो बताऊंगा। उन, उन्होंने कहा ठीक बताइए। जब बाइबल उनको सुनाना शुरू किया, शुरू में उनको अजीब लगा, लेकिन बाद में जैसे ही सुनते गया उनको अजीब लगने लगा, बहुत इंटरेस्ट लगने लगा। काफ़ी घंटा उनको सुनाने के बाद उन्होंने कहा हम कितना पापी हैं, आज के बाद में ये गलत काम जो कर रहे हैं, डकैती का काम कर रहे हैं, इसको हम छोड़ देते हैं। और उसी दिन के बाद वचन सुनने के बाद उनका जीवन परिवर्तन हो जाता है। बाद में देखिए उनका जीवन सेवकई के जीवन में परिवर्तित हो जाता है। परमेश्वर का वचन को नहीं सुना होता उनके जीवन काम नहीं होता। सच्चे रूप से उन्होंने सुना, समझा और विश्वास किया। यही चीज है जो अच्छी भूमि है उसमें वचन बोया जाता है, तब विश्वास रूपी पेड़ उगता है, चाहे फसल उगता है। और पेड़ या फसल उगने के बाद में फूल फल होना जरूरी है। फूल फल होने के बाद में देखिए आपके मेरे जीवन में फूल फल होना जरूरी है। और आत्मा का फल के बारे में गलाती पाँच अध्याय बाईस तेईस में कहता है प्रेम, आनंद, मेल, धीरज, कृपा, भलाई जो है ये आपके मेरे जीवन में फल दिखना चाहिए। यदि नहीं दिख रहा है तो वो विश्वास रूपी फसल या तो पेड़ जो है उगना चाहिए, बढ़ना चाहिए, वो सही रूप से अब तक नहीं बढ़ा है और होना चाहिए। इसलिए कहते हैं हम इन चार प्रकार के भूमि से किस प्रकार के भूमि है। सब चाहेंगे कि अच्छी भूमि हम बने, कोई भी तीन प्रकार बाकी वो भूमि नहीं बनना चाहेंगे। और यही तो है। हम इस घटना से एक बात को देखते हैं कि बीज बोने का काम यीशु मसीह उस समय किया, अब वर्तमान में कलीसिया के विश्वासियों को दिया गया है। इसलिए हमें क्या करना है, बीज बोने का काम निरंतर करना है। देखिए बीज बोने का काम यीशु का आदेश है। वचन प्रचार, जो बीज बोने का मतलब है वचन प्रचार का आपको मुझे यूहन्ना बीस अध्याय इक्कीस पद में जैसे पिता ने मुझे भेजा मैं तुम्हें भेजता हूँ कहता है, यीशु मसीह कहता है। मरकुस सोलह अध्याय पंद्रह पास में कहता है तुम सारे जगत में जाकर सारे सृष्टि के लोगों को सुसमाचार प्रचार करो कहता है। ये यीशु का आदेश है। प्रेरित क्रिया एक अध्याय आठ बात में जगत के छोर तक तुम मेरे गवाह होंगे कहता है। यानी वचन प्रचार का काम यीशु का आदेश है। लेकिन एक बात है कि कई बार हम जल्दबाजी करने लगते हैं, वचन प्रचार के बाद उसका फल नहीं दिखने। मैं अभी आपको वचन प्रचार कर रहा हूँ यूट्यूब से माध्यम से। ये मेरा सौवां वीडियो है जो यूट्यूब में अपलोड किया हो। उसके बाद में एक सौ एक होगा, एक सौ दो होगा इत्यादि। परंतु मैं नहीं जानता इतने दिनों में कितने हृदय तक पहुंचा, कितने जमीन तक पहुंचा, कितने भीमों, भूमि में बीज गिरा और कितने काम किया, मैं नहीं जानता, परंतु परमेश्वर जानता है, पवित्र आत्मा जानता है। इस कारण से कहता है हम कोई बीज को लेते हैं तो ये ना सोचे कि तुरंत वो बढ़ जाएगा, तुरंत फल फल जाएगा। देखिए किसान भी इंतजार करता है और किसान इंतजार करता है दो महीना, तीन महीना, चार महीना, उसके बाद में। इसलिए हमें निरंतर बोते रहना है। उसका फल क्या होगा, कब होगा, कैसा होगा, उसको नहीं देखना है।
समय पर उसका फल दिखाई देगा। देखिए, मैं एक व्यक्ति का बारे में पढ़ रहा था जिसका नाम एच एल गी कहता है। उस व्यक्ति का नाम है एच एल गी। उन्होंने अपने पुस्तक में एक परमेश्वर के सेवक के बारे में चर्चा करता है और उस परमेश्वर का सेवक का नाम थॉमस था। ये थॉमस क्या करता है, वचन का प्रचार करता था। बचपन में बच्चों को संडे स्कूल में शिक्षा भी देता था। अपने सेवकाई को पूरा करने बुजुर्ग अवस्था में मर जाता है। मर जाता है तो वहाँ के लोग दफनाने के लिए ले जाते हैं। वहाँ पर एक व्यक्ति आता है, गाड़ी से आता है, बहुत ही ऊंचे वर्ग का आदमी दिखाई देता है। आने के बाद में उस मरा हुआ थॉमस को ऐसा सैल्यूट देता है जैसे कि सेना के लोग, बड़े बड़े अधिकारी, देश के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति जब उनको सैल्यूट करते हैं वैसा। जब वो उनको सैल्यूट किया, उसके बाद दफन कर खत्म हुआ, जाने लगे तो एच एल गी ने उनको देखने के बाद में उनको पूछा, आप कौन हैं? तब उन्होंने बताया, मैं सेना के एक अधिकारी हूँ। यानी कि उनके हिसाब में ब्रिगेडियर, सेना में ब्रिगेडियर पोस्ट पर तैनात है। जब मैं छोटा था तब यही परमेश्वर के दास ने वचन को प्रचार किया था। मैंने उस दिन परमेश्वर का वचन सुनने के बाद में अपने जीवन में उसको ग्रहण करने के बाद में मैं इस मुकाम तक पहुंचा हूं, इतने बड़े पोस्ट तक, तो इसी के बदौलत हुआ, इनके शिक्षा के बदौलत। ये यदि वचन प्रचार नहीं किया होते, हो सकता है मैं उस तरफ नहीं जाता, नहीं बढ़ता। इस कारण से मैं जो हूँ इसके वचन का प्रचार के। देखिए, वो व्यक्ति मर चुका, जानता नहीं था कितनों में क्या काम किया, उनके वचन का प्रचार किया, लेकिन ये व्यक्ति आकर खुद गवाही दे रहा है, उनके जीवन में वचन काम किया। ऐसे ही हमें निरंतर बोते रहना है। कब किसके जीवन में कब क्या काम करेगा, ये परमेश्वर का आत्मा का काम है और परमेश्वर जानता है। दूसरी विशेष बात है, हम धीरज के साथ बीज बोते रहें। मैंने उदाहरण दिया किसान का, वो इंतजार करता है, एक दो महीना में फसल नहीं होता। हम आम का गुठली को देखते हैं, आम का गुठली का देखने के बाद उसे यदि जमीन में गाड़ देंगे तुरंत बढ़ नहीं जाता, वो समय पर ही उगेगा, फिर बढ़ेगा। बढ़ने के बाद एक समय आएगा बड़ा हो जाएगा पेड़, फूल होगा, फल होगा, उसके लिए कई साल लग जाता है। हमें धीरज धरने की आवश्यकता है वचन के लिए, हम हड़बड़ाने की कोई जरूरत नहीं। देखिए, छोटा नागपुर क्षेत्र में जी ई एल या गोसनर एवेंजेलिकल लुथरन कलीसिया जो स्थापना चार मिशनरियों का योगदान के कारण वे लोग आए यहाँ पर। शुरुआत में चार पाँच साल तक इन्होंने मेहनत किया, कोई भी व्यक्ति बपतिस्मा नहीं लिया। विश्वास के द्वारा बड़े लोग कोई भी बपतिस्मा नहीं।
उन्होंने निराश हो गए, हताश हो गए, अपने देश को जर्मनी को लौटना चाह रहे थे। लेकिन वहाँ से गोसनर साहब जो था, उन्होंने उनको चिट्ठी लिखकर प्रोत्साहन दिया, आपका काम है वचन बोना है, बीज बोना है, वचन प्रचार काम करना है, कोई ग्रहण करेगा नहीं करेगा आपका काम इससे नहीं है, ये परमेश्वर का काम है। परमेश्वर का आत्मा जिस दिन उनके आत्मा को चलाएगा, जिस दिन उनको अगुवाई करेगा, उसी दिन वे लोग ग्रहण करेंगे। इसलिए आपको कोई ये की बात नहीं है। और उन्होंने ऐसा ही किया। हम कुछ ही दिन पहले चार उरांव भाइयों का जो बपतिस्मा दिवस नौ जून का उसको देख रहे थे। बहुत चार पाँच साल के प्रयास के बाद में चार लोगों ने बपतिस्मा लेते हैं। उसके बाद धीरे धीरे लोग बढ़ते हैं। आज जी ई एल चर्च में आप देखिएगा लगभग चार लाख विश्वासी लोग हैं। देखिए चार पाँच साल मेहनत के बाद चार पाँच लोग ही आए। इसके बाद में देखिए आप चार लाख से ज़्यादा विश्वासी लोग हैं। ये परमेश्वर का आत्मा काम करता है, वचन के द्वारा जब भी प्रचार किया जाता है, ये तो उनका काम है। इसलिए हमारा काम जो धीरज के साथ वचन प्रचार करें और इस काम में ना ढीला करें। ये ना सोचें जैसे कि जो बीज बोने वाला किसान होता है, जानता है जितना बीज बो रहा है सारे उपज नहीं उत्पन्न करता है। जो किनारे वाला हम यहाँ चार प्रकार के हुए, तीन प्रकार के, यानी हंड्रेड परसेंट में से सेवेंटी फाइव परसेंट जो बीज था वो तो उपज ही नहीं दिया, सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला उपज दिया है। देखिए बीज का क्वालिटी में घटिया ऐसा नहीं था, परमेश्वर का वचन बहुत ही बेहतर है, तया हुआ है, जीवित है, प्रबल है, इसलिए इस पर कोई सवाल ही नहीं है। परंतु भूमि किस प्रकार है उस पर डिपेंड करता है। इसलिए हम बोते रहें ताकि समय पर फल ला सके और वह फल अनंत जीवन के वारिस होने के लिए। इसलिए याकूब एक अध्याय उसका इक्कीस पद में कहता है, परमेश्वर के वचन को अपने हृदय में ग्रहण करो कहता है, ताकि यह हमारे जो हमारे प्राण को उद्धार कर की ओर ले सकता है कहता है। इसलिए हमें अपने हृदय को कठोर नहीं करना है। जैसे इब्रानी की पत्री में कहता है, तीन अध्याय सात आठ पद में कहता है, यदि आज तुम इसकी आवाज़ को सुनते अपने हृदय को कठोर मत करो, वचन को काम करने दो, ग्रहण करो, ताकि समय पर फल दिखेगा। परमेश्वर ऐसा करना हमारी सहायता अगुवाई करे। आमीन। हम प्रार्थना करें। सेनाओं के जीवित पिता धन्यवाद देते हैं आज के वचन का हमसे बात है कि हर एक सुनने वाले छोटे बड़े सबों को अपने स्वर्गीय आशीष से भर दे। हर एक बीमारी को यीशु के सामर्थ्य लहू से चंगाई प्रदान कर। हर एक जो विश्वास में कमजोर उनके विश्वास को दृढ़ मजबूत कर। बेनती यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। यदि अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसी घड़ी नीचे जो रेड बटन है उसे प्रेस करके सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। धन्यवाद।